असलाम अलेकुम हम बनाएंगे रमजान के लिए मीठा बहुत इज़ी और जटपड बनता है कुछ ड्राइफ रूड है काजू बदाम पिस्ता अखुरूड हमने लिए आपके पास जो ड्राइफ रूड होगा आप ले सकते हैं हमने मिक्सी के जार में डालकर इसको करश करना है हलका इसमें से हम थोड़े निकाल लेगे गाडनेशन के लिए बाक्या हम इसमें ही डालेगे आगे दिखाते हैं यह देखें थोड़े से हम निकालकर रखेंगे पास हमने ब्रेट के स्लैस लिए इसको एक मिक्सी के जार में ड ब्रट क्रम्ब बना लेगे और चार मेरी विटा विस्किट के चार मेरी विटा विस्किट लिए हैं अब देखें अच्छे से ब्रट क्रम्ब बन चुका है इसका अब हमने जो ड्राइफ रूट थोड़ा सामने आपनी निकाला आयए गार निशिन के लिए बाकिया हम सब इसमें मिक्सर के जोर में फिर से डालेगे इसको कि दो पकेceptions हमने चोटे वाले क्रीम के लिए अब फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं when मैं चोंते क्रें के दो छोटे क्रीम हं इसलिए हमने दो लीये बहुत अच्छा लगता है जटपड़ भी बनेगा अच्छा भी लगेगा के कंडल्स में कहें हुमने एक टीन लिया है आपको जितना मीठा पसंद हो आप चेक करके डाल सकते हैं हमने एक पूरा टीन लिया है कि हमने दो पैके डोले थे एक पहले हमने डाला था एक अब यह हम डाल रहे हैं यह देखे हैं बहुत जबर्दस है मेटा लगता है और बनता भी जल्दी कुक भी करने की जरूरत नहीं कुछ नहीं अब फिर से हम इसको मिला लेगे सारी चीज़ों को कि अब बार कि अब बर्वर्वर्व है कि अब करें देखें जारी चीज़ों कि अच्छे से मिक्स होगी है अब हम इसमें थोड़ा सा वेनिला एसेन एदके हमने यह बिस्किट डाले थे विटा मेरी थोड़ा सामने आदा टीस्पुन के करीब वेनिला एसेन डाला इसको मिक्स करके एक डिश में हम निकाल लेगे इसको एक देर गंटे के लिए हम इसको फ्रीजर में रखेंगे इसमें थोड़ा सा हलका सा थीक ठंडा होगा थीक होगा तो बहुत अच्छे से लगीगा यह स्वीट एक देर घंटे के लिए फ्रीजर में रखेंगे इसको सेट होने के लिए जो हमने काजू और यह ड्राइफ फ्रूड निकाला हुआ था हम उपर काड़नेशन करके इसको रखेंगे यह देखें हम उपर डखकन लगा कर हमने एक देर घंटे के बाद फ्रीजर से निकाला आए इसके अच्छे से इसे पीज गिरना चाहिए इसलिए इसको आप सेट होने के लिए फ्रीजर में रखती थे जरूर हमारे तरीके से ट्राय करना अब लोगों को पसंद आएगा हमारे वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये होगे तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए बेल जरूर दबाए ताकि जो भी हमारी नहीं वीडियो अप्लोड होगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी कि अब देखिया हमने एक निकाल के आपको दिखाते हैं प्लेटिंग करके प्लीज जरूर ट्राइ करते रहे ना कि अब आप कि अब आप आप कि अब कि अब आप कि अब आप